हेलो दोस्तों, वेलकम टू our channel. और आज हम बनाते हैं Scented Candle, या कह सकते हैं Aroma Candle. इसे बनाने के लिए हमें अरोमा ऑयल्स की ज़रूरत होती है, इसे लेके हम बनाएंगे। इसके किसी तरीके से भी आप बना सकते हैं, कोई भी candle में आप डालेंगे तो उसकी खुशबू, महक बहुत अच्छी हो जाती है। तो देर किस बात की, शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग गैस को ऑन करके उसे धीमी आंच करके उस पर हम wax को मेल्ट करेंगे, उन्हें गला लेंगे, पूरी तरीके से लिक्विड फॉर्म में कर लेंगे और उसकी टेम्परेचर को हमें कम रखना है। धीमे धीमे हाथों से, चम्मच की मदद से उसे मेल्ट करते जाइए और साथ ही साथ उसमें कलर अपने मन का डाल दीजिए, जो भी आपको कलर उसमें चाहिए, और उतना ही डालिएगा जितने की ज़रूरत है। ज़्यादा डार्क कलर बनाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमने यहाँ पे ऑरेंज कलर लेते हैं और इसी से हम एक कलर का डार्क करेंगे थोड़ा। अब इसे हमें पूरी तरीके से मेल्ट करना है। अब हम इसे चलाते रहेंगे जब तक ये गल ना जाए। साथ ही साथ हम लोग अब अरोमा ऑयल को भी डाल लेते हैं। इसमें उतनी ही बूंद डालिएगा जितने की इसकी महक परफेक्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा डाल के बहुत ज़्यादा हार्ड, अ, सेंट नहीं बनानी है, इसलिए कुछ ही बूंदों की इस्तेमाल इसमें ली जाएगी। यहाँ पे मैंने चार पांच बूंद लेते हैं क्योंकि दो candle हम अलग-अलग बनाएंगे, इसलिए ये अब ये पूरी तरीके से अब हमें इसे गला लेना है। साथ ही साथ आपको करते रहना है, बस स्मोकी पॉइंट मत आने दीजिएगा, यानी कि जलने का फॉर्म मत आने दीजिएगा। अब अपना गैस ऑफ कर दीजिएगा और उसको उसी आंच में पूरी तरीके से पिघलने दीजिए ताकि टेम्परेचर भी मेंटेन हो जाए। अब हम यहाँ पे देखते हैं, पहले से मैंने अपने कप्स को तैयार रखा है, मोल्ड को तैयार रखा है, जिसमें एक रोज़ मोल्ड बनाऊंगा और एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में बनाऊंगा। अब धीमे धीमे इसमें मैं पोर करके इसको पूरा फुल फिल कर दूंगा और दोनों को मैं जब भर दूंगा तो कम से कम तीन से चार घंटा मैं इसे छोड़ दूंगा ठंडा होने के लिए, क्योंकि इसकी सेटिंग टाइम थोड़ी सी ज़्यादा होती है। और ये अब जब ये हार्ड हो जाएगा तभी हम इसे बाहर निकालेंगे। और इसे मैंने देखिए यहाँ पे मैंने दोनों को अच्छी तरीके से भर दिया है। जब ये आप इसे इस्तेमाल करेंगे ना तो काफ़ी अच्छी खुशबू आएगी, बहुत भीनी भीनी खुशबू आती है जब इसे आप जलाइएगा और जब wax धीमे धीमे गलेगा। और अब ये पूरी तरीके से जब भर चुकी है तब हम इसे तीन घंटा के लिए एटलीस्ट हम लोग छोड़ देते हैं और तीन घंटे के बाद जब इसे निकालेंगे तब देखा जाएगा कैसा होता है।
हमारा तीन घंटा पूरा हो चुका है। ये अब हम इसे निकालते हैं, सांचे से हम निकालते हैं। ये सिलिंड्रिकल फॉर्म का candle है और बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही शाइनी candle बना है हमारा और इसमें से वाकई महक बहुत सुंदर है। ये रोज़ सेंट मैंने डाला था, औरमा ऑयल, बहुत ही अच्छा है, इसमें महक आ रहा है। और दूसरा वाला रोज़ में मैंने रोज़ मोड में बनाया था, इसे भी देख लिया जाए कि किस तरीके से बना है। इसकी लुक और अपीयरेंस बहुत ही सुंदर होती है जब ये बन के निकलता है, तो आप प्लीज़ इसे भी ट्राई करिएगा। ये देखिए बहुत ही बढ़िया, वाह। हाँ, ये जो एक्स्ट्रा फीता है इसे हम पीछे से काट लेंगे, एक्स्ट्रा फीते की कोई ज़रूरत नहीं है। और आगे से देखिए कितने खूबसूरत लग रहा है, इसकी डिज़ाइन टेक्सचर बहुत ही बहुत ही अच्छा है। और पीछे का हम लोग फीता एक्स्ट्रा काट लें, इसका कोई इस्तेमाल नहीं है, जबकि आगे जलाने के लिए काफ़ी है। ये हमारा दोनों बनके तैयार हो चुका है। कुछ बूंदें अरोमा ऑयल की आपके candle को खुशबूदार सुगंधित बना देगी। कुछ बूंदें ही आप इस्तेमाल करिएगा जिससे आपकी candle में अच्छी फ्रेगरेंस आए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.